नवस्कार दोस्तों मैं भाशा और आप देख रहें न्यूस क्लिक पर खोच खबर का एक्रम सबसे बड़ी खबर जो परोसी जा रही है जो दिखाई जा रही है वो है सनातन धर्म, सनातन धर्म और सनातन धर्म उस पर हमला और उस हमले को लेकर हंगामा तमिलाडू के मंत्री उदे निधी स्टालिन का बयान चर्शा में है राष्ट की सबसे बड़ी समस्या के रूप में जिस पर देश के ग्रिह मंत्री से लेकर सारी ब्रिगेड धर्म रक्षा के लिए उतर आई है लेकिन हैरानी की बात है कि इन में से एक भी व्यक्ति इस बास से परेशान नहीं कि देश का नाम नीचे जा रहा है देश के 74 फीसदी लोग स्वस्त आहार स्वस्त भोजन स्वस्त डाइट से वन्चित हैं वे इस बास से भी परेशान नहीं है कि किस तरह से मीडिया मुगुल भाजपा के पूरु सांसद सुभाष चंद्रा का 5,000 करोड रुपे का करजा चुटकियों में माफ कर दिया गया कुल करजा 8,400 करोड रुपे का था और एक एक करके लगातार माफी हो रही है और अटाने जी के घोटाले के बारे में तो पहले से ही ब्लैक आउट है राजणितिक चर्चा या मीडिया पर प्राइम टाइम में इस पर डिबेट कैसे सो सकते हैं हम और आप दोस्तों पूरे देश में अमरित काल का फील गूड इंपक्ट है और जी ट्वेंटी की जो चमकदार तैयारियां चल रही है उसने वाकई दूसरे ढग का अमरित काल सबको परोज दिया है और यह अमरित काल देश के नागरिकों की थाली में भी उतर आया है 74 फीसदी भारती नागरिक स्वस्त पौश्टिक आहार से खाने से वंचित हैं इसकी वज़ा हम और आप सबसे अच्छे ढंग से जानते हैं सारे देश के नागरिक जानते हैं महंगाई की मार हो रोजगार का संकट हो और कमाई लगातार लंबे समय तक एक ही स्तर पर रही और उसकी वज़ह सामने हैं आलम यह है कि 74 फीसदी भारती नागरिकों की थाली में से पौश्टिक तत्व गायब हो गये हैं देश की आबादी बड़ी आबादी कुपोशन के गर्थ में जा रही है पिछले पांस सालों में एक आम भारती नागरिक की थाली की दाम में 65 फीसदी वृद्धी हुई है जी हां यह देखी अमरितकाल का कनेक्ट अमरितकाल और हमारी आपकी थाली की कीमत 65 फीसदी बढ़ना यानि महंगाई की इतनी तगड़ी मार कि हमारी थाली पर सीधे सीधे गाजगिरी और तमाम पौश्टिक चीजें जरूरी चीजें जो हमें आपको बच्चों को खानी चाहिए वह सब गायब हो गई कम हो गई बरबादी और तबाही का आलम तो यह है कि 200 रुपे के सबसीडी के बाउजूद जो उज्वला योजना में चार लाभार्तियों में से सिर्फ एक लाभार्ती पिषले एक साल में जीरो या फिर एक लपी जी सिलिंडर भरवा पाया है कितना जबरदस्ट अमरितकाल है सहयुक्त राष्ट की यह जो रिपोर्ट आई है State of Food Security and Nutrition in the World SOFI यानि दुनिया में खादि सुरक्षा और पोशन की स्थिती पर जो यह रिपोर्ट है इस से पता चलता है कि मोदी जी के अमरितकाल में भारत का नाम कितना रोशन हो रहा है यह नक्षा देखिए यह नक्षा है ब्रिक्स के देशों का अभी सम्मेलन हुआ था अफरीका में जोहांसबर्ग में और उसमें छे और नए देश भी शामिल हुए थे इन ग्यारा देशों में भारत न्यूंतम स्तर पर है यानी ब्राजील, रूस, चीन, दक्षन अफरीका, इरान, अर्जंटीना, साओधी अरब, सयुक्त राष्ट, अमिराथ, एजिप्ट, इथोपिया इन सब की तुल्ला में भारत, भारत की आबादी सबसे जादा संकर झेल रही है, सबसे जादा मार झेल रही है यह रिपोर्ट जो हम सब के लिए गहरी चिंता का सबब होना चाहिए, चिंता की वज़ा होनी चाहिए इसमें जो मुंबई का हवाला दिया गया है, उसके मताबिक सिर्फ मुंबई में पिछले 5 सालों में जो खाने की कीमत है, जो हमारी थाली की कीमत है, उसमें 65 फीसदी का इजाफा हुआ है जबकि तंखवा हो, वेतन हो, दिहाडी मजदूरी हो, उसमें सिर्फ 28 तो 37 फीसदी इजाफा हुआ है और यह रिपोर्ट बताती है बड़े पैमाने पर कि किस तरह से पिछले 5 साल भारती अर्थववस्था जिस तेजी से रसातल में गई है, जिस तरह से मध्यमबर्ग पर उसकी मार पड़ी है, जिस तरह से वेतन बढ़ा नहीं लेकिन महंगाई सुर्सा के मूग की तरह लगा रहने की जो पूरी गैरंटी होनी चाहिए उसे छीन लिया है, लेकिन देखिए मुद्दा यह चर्चा का नहीं है, देश को चलाने वाले लोग हो या देश में मीडिया जो अवधारना बनाने का बड़े पैमाने पर काम करता है, वह हो, उन सब के लिए यह मुद्दा नहीं है, उन सब के लिए मुद्दा है कि किस तरह से ग्रविर विचारधारा, पेरियार विचारधारा में विश्वास रखने वाली, डीम के उसके एक मंतरी, उधे नीदी स्टालिन, जो वहां के मुख्य मंतरी के बेटे हैं, उन्होंने जो बयान दिया कि सनातन धर्म को खत्म कर चाहिए, उससे मुक्त भारत होना चाहिए, और इसके बाद जिस तरह से राश्ची इस तर पर इस पर डिबेट, डिसकुशन, तराही माम, तराही माम हो रहा है, वह बता रहा है कि चिंता कहां है, देश के ग्रह मंतरी, जो मनीपुर में नहीं हिंसा हुई है, सिलसिले वार से हिंसा चल रही है, उस पर फिक्रमन नहीं है, उस पर वह कुछ नहीं कहते, लेकिन वह तुरंथ यहां पर उदे निधी के खिलाफ बयान जारी करते हैं, सिर्फ ग्रह मंतरी ही नहीं, तमाम नेता, चाहे वो भारती जनता पार्टी के राश्टी अध्यक्षों, नडड़ा और विपक्ष के गडबंधन इंडिया को, और सीधे सीधे निशाना लगाते हुए पूछती है, कि वे हिंदू विरोधी हैं क्या, और आप देखिए कि जो पूरा गडबंधन है, उसे डिफेंसिव मोड में डालने की कोशिश होती है, और इसका बहुत करारा जवाब उद् सिधी खुद देते हैं, वे कहते हैं, प्रधान मंत्री को कोट करते हुए, कि जब प्रधान मंत्री लंबे समय से देश को कॉंग्रिस मुक्त बनाने की बात करते हैं, तो क्या, वे हर कॉंग्रिसी को मारने की बात करते हैं, और इसी क्रम में करनाटक के जो एक प्रकर नेता ह प्रियंक खडगे वहां की सरकार में मंत्री हैं उन्होंने जो कहा भभी सुनना बहुत जरूरी है वह कहते हैं कि जो धर्म बराबरी और सम्मान नहीं देता वह दरसल बीमारी ही है लेकिन दोस्तों यहां किसी को इस बास से फिक्र नहीं है कि उदे निदी ने कहा तो क्या कहा और तमिल नाडू का एक मंत्री अगर कुछ कहता है तो क्या पूरे देश में इस तरह का हंगामा होता है और होता है तो क्यों होता है उसका मकसद नड़ा जी जो भाजपा के राश्टी अध्यक्ष हैं वे खुदी साफ कर देते हैं वे सीधा निशाना साथते हैं राहुल ग चाता है ना रोजगार पे चर्चा ने महंगाई पे चर्चा ना इस बात पे चर्चा कि 74 फीसदी भारतियों की थाली से यह पोशक तक वो क्यों गायब हो रहे हैं नहीं सिर्फ चर्चा होती है सनातन सनातनम धर्म पर और यहां मैं कोट करना चाहूंगी बाबा सहाब भीम अमबेटकर को देखिए उनका कथन बहुत साफ साफ शब्दों में उन्होंने कहा था कि अगर यह देश हिंदू राज बनता है तो यह इस देश की सबसे बड़ी तरासदी होगी हिंदू राज को हर कीमत पर बनने से रोका जाना चाहिए अब आज की तारीख में बाबा सहा भीमराव अमबेटकर पर कौन निशाना साधेगा और कहां से निशाना साधेगा हम सब देख रहे हैं कि लगातार वन नेशन वन इलेक्शन पर हंगामा मचा हुआ है एक के बाद एक बैटिंग हो रही है एक वीडियो जो मैं आपके साथ साजा करना चाहती हूं वह इस पू पूर्व राष्टपती रामनात कोविन के नेतरित में जो कमेटी बनी उसके एक सदस्य हैं पूर्व सोलिस्टर जनरल ऑफ इंडिया हरी सालवे जी और यह वीडियो जो बहुत वाइरल हो रहा है इसमें साफ साफ दिखाई दे रहा है कि हरी सालवे जब उनकी शादी होती ह उस समें उस शादी के समारों में यह जो भगोडे ललित मुदी जी हैं जो हमारा और आपका पैसा लेकर 2010 से इस देश से बाहर हैं और लौ इंफोर्समेंट एजेंसियां अभी तक उनकी तलाश कर रही हैं वह शक्स इस पार्टी में मौजूद हैं तकरीबन आठ सो करोड र कि जो लोग one nation one election की बात कर रहे हैं क्या इस देश में सबके लिए एक धनका कानून है शायद नहीं जो लोग मीडिया में, सरकार में या नौकरशाही में बहुत तेजी से बैटिंग कर रहे हैं एक देश एक चुनाओ के बारे में क्या वे कभी सोचते हैं कि इस देश में तमाम भारते नागरिकों के लिए एक धंका कानून नहीं है एक तरफ ललित मोदी, उनका यह वीडियो, दूसरी तरफ सुभाष शंद्रा, तीसरी तरफ अडानी जी और फिर मोदी जी के खास सांसद ब्रिश भूशन शरण सिंग, यह सब जिनकों होना चाहिए था जेल की सलाखों के पीछे, जिनसे वसूला जाना चाहिए था हमारे द् और जित पैसा जो यह लूट कर भाग गए, या जिसकी माफी हो गई, वे सब इतने बेखौफ क्यों हैं, एक धंका कानून जिस देश में लागू नहीं, वहाँ पर जो लोग संघी धाचा तोड़ कर लागू करना चाहते हैं, वन नेशन, वन इलेक्शन, दरसल वे देश को किस दिशा में ले जाना चाहते हैं, यह सच भी धीरे धीरे सामने आ रहा है, शुक्रिया